हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे ढाबा स्टाईलदालफाफड़ा। तंदूरी रोटी को भी ये फाफड़ा पीछे छोड़ेगा। गेहूँ की रोटी होती है अलग स्टाइल से। तो सबसे पहले दाल तैयार करेंगे। उसके लिए दो बड़ी चम्मच तू काली दाल और एक बड़ी चम्मच मैंने मूंग दाल और एक चम्मच मैंने चना दाल ली। इन तीनों को अच्छे से साफ धो लेंगे। काली दाल का टेक्सचर वो आता है एकदम क्रीमी क्रीमी, वो जैसे हम बनाते हैं दाल मखनी, वैसी इस टाइप की दाल बनेगी ये, एकदम ढाबा स्टाईल दाल मखनी टाइप की। उसके बाद में हमने उसको अच्छे से आधा घंटा भिगो के रखा। फिर हम कुकर में वो सब डाल देंगे। उसके साथ में हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा हींग और एक चम्मच तेल और थोड़ा सा हम डालेंगे उसमें पीनट्स, क्रंचीनेस आने के लिए थोड़ा सा दाल में, और थोड़ा सा नमक डाल के हम इसको तीन विसल आने तक के सिजाएँगे अच्छे से उसके मीडियम फ्लेम पे। अब हम हमारे फाफड़े की तैयारी करेंगे। उसके लिए दो कटोरी गेहूँ का आटा और आधी कटोरी मैंने लिया है रवा और सारे बाकी अजवाइन और पाव चम्मच सोडा। ठीक है, चलो बनाते हैं फाफड़े का आटा। तो दो कटोरी हमने गेहूँ का आटा लिया है और आधा आधा कटोरी हमने लिया है सूजी। रवा मीडियम साइज़ का है, मोटा नहीं ज़्यादा। और एक चम्मच हम डाल रहे हैं इसमें अजवाइन और एक चम्मच हम डाल रहे हैं इसमें नमक और पाव चम्मच हमने डाला इसमें सोडा। आप बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे ये रोटी एकदम क्रिस्पी होती है, इसकी हर परत अलग-अलग निकलेगी। और उसका और क्रिस्पीनेस बढ़ाने के लिए हमने इसमें चार छोटी चम्मच तेल डाला। ठीक है, दो टेबलस्पून भी डाल सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और ऐसा आटा गूंदेंगे पानी डाल के, जैसे हम चपाती का लगाते हैं, बट उससे थोड़ा तो कड़क रहेगा, पर बाटी के जैसे एकदम कड़क भी नहीं रहेगा और एकदम फुलके के जैसा एकदम नरम भी नहीं रहेगा। तो ये वाली जो रोटी है आपकी तंदूरी रोटी को भी पीछे छोड़ेगी, इतनी स्वादिष्ट लगती है ये रोटी, क्रिस्पी क्रंची और बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। और ये दाल के साथ में तो मज़ा आ जाता है। बहुत लोग इसको बेसन के साथ खाते हैं। और ये जो रेसिपी मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये मेरे मम्मी की स्पेशल रेसिपी है। वो हमको बहुत अच्छे से ये दाल फाफड़ा खिलाती है बढ़िया मज़े से। तो एक बार आप भी ये फाफड़ा बना के देखिए, बहुत ही मज़ा आता है खाने में। तो ये हमारा आटा लग गया है अभी। अब हम इसको आधे घंटे तक के ढक के रख देंगे और तब तक हम हमारे दाल की तैयारी करेंगे। तो दाल का मसाले के लिए मैंने सरसों का तेल लिया है तीन बड़े चम्मच, उसमें राई और थोड़ा सा जीरा डाल दिया, थोड़ा सा हींग डालेंगे, थोड़ा हमने पहले दाल में डाला ही है, तेज पत्ता, लाल मिर्च, हरी मिर्च, सूखी लाल मिर्च का स्वाद दाल में बढ़िया आता है, और हमारा कड़ी पत्ता और मेरा फेवरेट हरा धनिया बारीक कटा हुआ। उसके बाद एक चम्मच हमने डाला उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसको सबको अच्छे से दो मिनट तक के चला के पका लेंगे। जब अपने को बहुत बढ़िया खुशबू आने लगी अदरक लहसुन की, तब मैंने उसमें एक बड़ी प्याज बारीक कटी हुई डाल दी। प्याज को भूनने के लिए एक चम्मच नमक डाला। उसको पाँच मिनट भूनेंगे जब तक कि वो ट्रांसपेरेंट हो जाए, पाँच से सात मिनट। अब ये हो गए, तब हम उसमें एक कटोरी बारीक कटा हुआ लाल टमाटर डालेंगे। अब इन सबको पकने को लगेंगे पाँच से छः मिनट। जब टमाटर थोड़े पक जाए, तब हम उसमें डालेंगे बाकी मसाले, जैसे कि हल्दी पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा धनिया पाउडर और एकदम आधा चम्मच हम डालेंगे इसमें गरम मसाला। अब सारे मसाले और ये प्याज और टमाटर की अच्छी से मसाला बनना चाहिए, तब हम इसको बहुत देर तक सिजाएँगे। थोड़ा सा पानी डाल देंगे उसके लिए। तो ये सीजने को अभी कम से कम मैं बता रही हूँ बीस से पच्चीस मिनट लगेंगे जब ये पूरा अच्छे से सीझेगा। तब तक हम, हम हमारा कुकर देखते हैं ठंडा हो गया है क्या। तो चलो देखिए कुकर भी ठंडा हो गया है। हम्म बढ़िया से। अब हमको इसको एकदम से मिक्सर में ब्लेंड नहीं करना है। इसका ये जो हाफ ऐसे ही यूज़ करेंगे, बस हम इसको चम्मच से अच्छे से फेंट ले रहे हैं और थोड़ा पानी डाल के और चम्मच से फेंट लेंगे। यानी इसकी जो ये कटिंग है आधी आधी लगती है, वो हमको आनी चाहिए क्रंच। ये दाल का ये टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इसको पूरा हमको जैसे हम दाल बनाते समय वैसे नहीं करना है। देखो अभी ये कितना बीस से पच्चीस मिनट बाद देखो पूरा टमाटर हमारा अच्छे से सीज गया है और प्याज भी अच्छे से सारे मसाले भून गए। तब हम इसमें डालेंगे हमारी जो सीजी हुई दाल थी वो। वैसे तो हमारी दाल बॉइल्ड है और हमारे टमाटर की ग्रेवी पर जो दाल का असली स्वाद आता है वो बाद में पकाने से आता है। तो जो दाल है अब हमारी कम से कम और 20 मिनट तक के बंद बंद करके हम इसको ढक्कन लगाकर 20 से 22 मिनट तक पकाएँगे। दाल का जो स्वाद है वो इसी वजह से आता है। की कंसिस्टेंसी देखने के लिए हमने अभी उसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको भी ढक्कन लगकर 20 मिनट तक पकाएँगे और तब तक के हम हमारे फाफड़ा रेडी करेंगे। तो फाफड़ा के लिए मैंने सबसे पहले ये देखिए हमारी दाल भी मस्त, ये मैं आपको 15 से 20 मिनट के बाद का वीडियो बता रही हूँ। बहुत ही बढ़िया से खुशबू आ रही है दाल की। हरा धनिया डाल के इसको ढक कर रखेंगे। तो ढक दीजिए अभी इसको, फाफड़ा बनाएँगे। तो मैंने उसके पहले ही बाटी का जो कुकर है, तंदूर बोलते हैं उसको, वो हमने गैस पे रख दिया। अब हम थोड़ा सा घी लेके हमारे पूरे जो आटा है उसको अच्छे से गूंद लेंगे। तो एक बार फिर से आधे घंटा हो गया इसलिए अभी गूंदेंगे तो अच्छे से आटा नरम बढ़िया से हो जाएगा। अब थोड़ी छोटी सी लोई लेंगे उसमें से, ज़्यादा बड़ी नहीं, मीडियम साइज़ की लोई लेके उसको हम बेलेंगे। थोड़ा सा मैंने सूखा आटा लगाया, उसको गेहूँ का आटा ही लगाया और इसको हम अच्छे से बेल कर अब हम इसमें लगाएँगे घी, बटर। आप ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर घी का ही स्वाद बढ़िया आता है। अब ये लगाने के बाद इसमें सूखा आटा बुरकेंगे, फिर से फोल्ड करके फिर से घी लगा के फिर से सूखा। इससे क्या होंगे, वो सारी लेयर्स अलग अलग होंगी और रोटी जो आपकी है, फाफड़ा जो है, वो आपका क्रिस्पी बनेगा। इसको हमको पतली चपाती जैसा नहीं बेलना है, इसको हमको थोड़ा मोटा मोटा ही रखना है। ये देखिए, इसे ऐसे ही मैंने अभी दो से तीन रोटी और बना ली। देखो फाफड़ा, अब हम इसको तंदूर में रखेंगे। तो हमारा तंदूर भी हल्का गर्म हो चुका है अभी। अभी हम इसमें रखेंगे हमारे फाफड़ा। डायरेक्ट इसी जो जाली है जिस पे हमने उस दिन बाटी बनाई थी, इसी स्टाइल से हम इसके ऊपर अभी रखेंगे। बस बाटी को पकने को टाइम लगता है, फाफड़ा आपका पाँच मिनट में एक साइड से पक जाएगा। जब ये पाँच मिनट हम इसको ढककर रख देंगे और पाँच मिनट के बाद आप देखिए, ये देखो ऐसे फूल गया। अभी हम इसको पलट देंगे और पलटने के बाद फिर से पाँच मिनट तक ऐसे ही रखेंगे। मीडियम फ्लेम है और देखिए अभी फिर से बढ़िया से सिक गया है दोनों साइड से। अब हम इसको देखो, ऐसे थोड़ा सा ब्राउन स्पॉट आ गया उसके ऊपर। अब हम इसको गैस पे सेकेंगे ऐसे डायरेक्ट। बहुत ही खुशबू बहुत बढ़िया आ रही है, मस्त घी की लेयर सब अलग अलग सेपरेट हुई है और क्रिस्पी बनती है रोटी बढ़िया से। तंदूर, तंदूरी रोटी क्रिस्पी जिसको पसंद है उसको ये बहुत पसंद आएगा, उससे भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो आप भी एक बार ट्राई ज़रूर करना ये। और एकदम ढाबा स्टाइल उसका टेक्सचर, स्वाद और ये सब। तो ये हमारी तैयार है दोनों साइड से सिक कर सारी रोटियाँ। अब हम इसको अच्छे से घी लगाएँगे बढ़िया से, एक एक चम्मच घी लगा कर इसको अच्छे से देखो पूरे से अंदर से पूरी क्रंची है ये। और हम इसको गर्मा गर्म हमारी जो दाल हमने बनाई थी उसके साथ में सर्व करेंगे। साथ ही मैंने इसके देखो ये सारी लेयर्स कैसी सेपरेट है, मैं आपको थोड़ा सा तोड़ के बताती हूँ अभी। ये देखिए अंदर तक के सब लेयर्स क्रंची और एकदम क्रिस्पी बनी है बहुत बढ़िया से। और मैंने इसके साथ में अभी ये देखो हमारी दाल जो रेडी है वो हम सर्व कर रहे हैं बढ़िया से। खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, गर्मा गर्म दाल फाफड़ा रेडी है। अब हम इसको सर्व करेंगे। साथ में मैंने बनाया है जो ओनियन सलाद लच्छा वाला, वो भी आप ट्राई करना ढाबा स्टाइल। ये सबके साथ में एक साथ में सर्व करने का कुछ और ही मज़ा है। यानी हमारी मिक्स दाल है ये, साथ में हमारा है फाफड़ा और लच्छा सैलेड ओनियन का। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
और मेरी बहुत सारी तंदूरी की भी एक रेसिपी है, वो भी आप ज़रूर ट्राई कीजिए। साथ में मैंने तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। ट्राई ज़रूर कीजिए ये रेसिपी को।